चन्दीगड में जिस तरह से कंगा रनावत के साथ हुआ एक कॉंस्टेबल ने थपड मारा उनको सी ऐसा है। कुछ लोग खोट देते हैं, कुछ लोग थपड देते हैं। मुझे मालूम ने क्या हुआ है। मुझे मालूम नहीं, एक्चुल क्या हुआ है। मैं देखूंगा और बात करूंगा। अगर ओ कॉंस्टेबल ने कहा है कि उनकी मा बैठी थी, तो यह सच है। और मा किसान अंदुलन में अगर उसमें शामिल थी, और उस मा के बारे में कोई गलत कहता है, तो लोगों को एक मन में चीड आती है, संता पाता है, क्रोध आता है। लेकिन अगर बूदी जी कहते है कानून का राज है, तो कानून हाथ में नहीं लेना चाले। लेकिन एक कानून लिया है अपनी मा के लिए, भारत माता भी मा है उसकी, और जो किसान अंदुलन पर बैठे थे वो भारत माता के पुत्र थे, या कन्याई थी, तो अगर किसी ने भारत माता का अपमान किया है, और किसी को गुशा आया, भारत माता का अपमान किया, तो मु मुझे कंगना के बारे में हमदर्दी है, वो अभी सांसद है, सांसद के उपपर इस वकार से हाथ नहीं उठाना चाहिए, लेकिन किसानों का संगमान इस देश में होना चाहिए, किसान की कन्या हो, किसान की पुत्र हो, चाहिए कोई भी हो, लेकिन लुगों के मन में कितना इस प्रकार से आपको नहीं है, हमको भी है ना, लेकिन एक सांसर पर हाथ उठाना इस प्रकार से ये ठीक नहीं है, वो सांसर है। सब चंडीगर में जिस तरह से कंगना रनावत के साथ हुआ, एक कॉंस्टेबल ने थपड मारा उनको सी ऐसा है। कुछ लोग खोड देते हैं, कुछ लोग थपड देते हैं, मुझे मालूम ने क्या हुआ है, मुझे मालूम ने एक्च्छल क्या हुआ है, मैं देखूंगा और बात करूंगा। और खिसानों के जो आंदोलन था, उसको लेके कहा था कि सौसो रुपए में खिसान वहां बैठे हैं, तो कॉंस्टेबल ने कहा हुआ मेरी मा भी गई थी, जाके बैठी थी और आपने इस तरह से स्टेटी अगर वो कॉंस्टेबल ने कहा है कि उनकी मा बैठी थी, तो यह चीड आती है, संताबाता है, क्रोध आता है, लेकिन अगर बूदी जी कहिते है कानून का राज है, तो कानून हाथ में नहीं लेना चाले है, लेकिन एक कॉंस्टेबल ने कानून लिया है अपनी मा के लिए, भारत माता भी मा है उसकी, और जो किसान आंदोलन पर बैठे थे वो भारत माता के पुत्र थे, या कन्याई थी, तो अगर किसे ने भारत माता का अपमान किया है, और किसे को गुस्टा आया, भारत माता का अपमान किया, तो मुझे लगता है उस बारे में सोतना चाहिए, मुझे कंगना के बारे में हमदर्दी है, वो अभी सांसद है, सांस कोई भी हो लेकिन लुगों के मन में कितना गुस्षा अभी भी है यह समझ लेना चाहिए जैसे कि मुंबई में कांगना ने मुंबई को पाकिस्तान कहा हाथ लोगों का गुस्षा था कि गुस्षा अने का अधिकार सिर्फ आपको नहीं है हमको भी है ना लेकिन एक सांसत पर ह पात उठाना इस प्रकार से यह ठीक नहीं है, और सांसर.